Salman Khan की Tiger Zinda Hai इस साल की मच अवेटेड मूवी में से एक है। ट्यूबलाइट के बाद लोगों को इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार है। साथ ही फिल्म में आज तक का बॉलीवुड का सबसे महंगा क्लाइमेक्स शूट किया जा रहा है और Salman khan काफी स्टंट्स खुद करते हुए नजर भी आएंगे। और हाल ही में ही एक इंटरव्यू के दौरान फिल्म की लीड एक्ट्रेस Katrina kaif ने किया है फिल्म को लेकर तीन सबसे बड़े खुलासे। तो चलिए आपको बताते हैं उन तीन खास बातों के बारे में। पहला खुलासा यह है कि Tiger Zinda Hai की स्टोरी वहीं से चालू होगी जहां से ek tha tiger की स्टोरी खत्म हुई थी। और फिल्म को देखने के लिए आपको पहला पार्ट देखना बहुत जरूरी है, क्योंकि फिल्म के कई सीन पहले पार्ट से रिलेट करते हैं। दूसरा खुलासा है फिल्म के किरदारों में कोई भी हेरफेर नहीं किया जाएगा और साथ ही फिल्म में बहुत से नए किरदारों की एंट्री भी होगी, जिसमें साउथ के एक्टर सुदीप भी शामिल हैं, जो फिल्म में विलन के रोल में नजर आएंगे। और आपको बता दें कि सुदीप ने इस फिल्म के लिए 6 करोड़ की भारी भरकम फीस चार्ज करी है। तीसरा और आखिरी खुलासा है फिल्म में पहले पार्ट से भी ज्यादा हाई एक्शन ऑक्टेन सीन्स होंगे। फिल्म का 70% बजट फिल्म के एक्शन सीन पर ही खर्च करा गया है और कैटरीना और सलमान खुद एक्शन करते हुए नजर भी आएंगे। तो दोस्तों, आपकी इस तीन बड़े खुलासों के बारे में क्या राय है, हमें बताएं कमेंट सेक्शन में। और बॉलीवुड की और अपडेट्स जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।